So welcome once again. आज का हमारा प्रोग्राम है to remove duplicate elements from an array. इसका मतलब सपोज हमारे पास एक एरे है ए डबल आर जिसके अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल 11, 22, फिर 11, 5, 83। इसमें जो डुप्लीकेट एलिमेंट्स हैं उनको रिमूव करना है, यानी प्रोग्राम का जो आउटपुट है वो क्या होना चाहिए, 11, 22, 5 और 83। यानी ये वाला जो एलिमेंट है ये हमें हटाना है। Let us see, for i is equal to 0, i less than size. मान लीजिए इस केस में साइज है आपका 5, क्योंकि इसमें हमने 5 एलिमेंट्स लिए हैं, ठीक है। तो आई की वैल्यू शुरू में 0 है, i less than size 5, यानी 0 1 2 3 4, ये लूप पूरा 5 बार चलेगा, ठीक है। इसके अंदर हमने एक और लूप यूज किया है, तो पहला लूप मैं इसको 1 2 3 लिख देता हूं। ये आपका लूप नंबर 1, ये आपका लूप नंबर 2 और ये आपका लूप नंबर 3। तो इसके अंदर नेस्टिंग का यूज किया है। यहां देखिए, for j is equal to i plus one, j की वैल्यू i plus one होगी सबसे पहले। I की वैल्यू अगर 0 है तो यहाँ j की वैल्यू क्या होगी, 1। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं j is equal to 1। तो 1 लेस देन 5 कंडीशन ट्रू है तो लूप चलेगा। फिर प्रोग्राम कंट्रोल आपका यहाँ पर आ जाएगा, प्रोग्राम कंट्रोल आपका इफ स्टेटमेंट पर आएगा। यहाँ लिखा है if array i double equal to array j. Array i इसका मतलब array 0 double equal to array 1। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो इस केस में यहाँ देखिए एरे 0 क्या है आपका, एरे 0 है 11 और एरे 1 क्या है 22। तो ये कंडीशन आपकी फॉल्स हो गई। फॉल्स होने का मतलब इफ कंडीशन के अंदर यानी यहां से लेके यहां तक ये सभी स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होंगे, ठीक है। इसका मतलब ये सारे स्टेटमेंट्स यानी अंदर का फॉर लूप और ये वाला स्टेटमेंट ये कब एग्जीक्यूट होंगे, जब ये ऊपर वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी। तो लूप आगे बढ़ेगा, जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस प्लस करने से जे की वैल्यू हो जाएगी 2। तो 2 लेस देन 5 कंडीशन अभी भी ट्रू है। नीचे चलते हैं, एरे आई की वैल्यू तो 11 ही रहेगी ना, आई तो 0 ही रहेगा। तो सेकंड आइटरेशन में जब j is equal to 2 हो गया, array 0 double equal to array इस बार 2 होगा, क्योंकि j की वैल्यू 2 हो चुकी है। अब देखते हैं, एरे 0 हमारा 11 था, एरे 2 ये भी इस बार 11 हो गया, तो इस बार ये कंडीशन ट्रू हो गई। तो क्योंकि ये 11 इस वाले से मैच हो गया, ठीक है। अगर ये मैच हो गया, कंडीशन ट्रू हो गई, ट्रू होने पर जो लूप नंबर थ्री है वो एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगा। अब इसके अंदर देखिए क्या किया है। For k is equal to j, एक और वेरिएबल लिया है, एक और काउंटर है k, जिसकी वैल्यू j से शुरू होगी। J की वैल्यू क्या थी, अगर आपको याद हो, यहाँ लिख रखी है मैंने, j की वैल्यू थी टू, तो k की वैल्यू क्या हो जाएगी टू, तो k to से शुरू होगा, two less than five, condition true है तो अंदर चलते हैं। अंदर क्या किया गया है, अंदर आपका लूप यहाँ से लेके यहाँ तक काम कर रहा है। अगर आप ध्यान दें तो यहाँ हो क्या रहा है, array k is equal to array k plus one, k की वैल्यू क्या थी two, array two is equal to array three, यही तो होगा, k की k प्लस वन यानी टू प्लस वन थ्री। तो एरे थ्री के अंदर क्या स्टोर था, फाइव, एरे थ्री की वैल्यू जो थी फाइव, वो एरे टू के अंदर शिफ्ट हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, ये फाइव यहाँ पर शिफ्ट हो गया, ठीक है। अब इलेवन हट चुका है, इलेवन की जगह आ गया है फाइव, क्लियर। के की वैल्यू प्लस प्लस होगी, फिर के की वैल्यू हो गई आपकी थ्री। अब इस केस में क्या होगा, कंडीशन चेक करेंगे, three less than five, condition true है, फिर नीचे आएंगे array three equal to array four, four की वैल्यू, एरे फोर की वैल्यू एरे थ्री में जाएगी, एरे फोर में है आपका एट्टी थ्री, एट्टी थ्री फाइव की जगह आ जाएगा, तो ये कट गया, यहाँ आ गया आपका एट्टी थ्री। आई होप ये समझ में आ रहा होगा आपके। तो इससे हो क्या रहा है, इससे शिफ्टिंग हो रही है लेफ्ट साइड। ये जो आपने स्टेटमेंट लिखा है ये आपका शिफ्टिंग के लिए है, लेफ्ट शिफ्ट। आप डिलीशन एरे में कैसे करते हैं इस पर भी एक वीडियो मैंने बना रखा है, उसको भी जरूर देखिए, ये कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा। तो इससे हमने क्या किया, ये 11 remove कर दिया, 11 की जगह 5 आ गया, फिर 83 आ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइज माइनस माइनस, तो साइज माइनस माइनस से क्या हुआ, साइज आपका शुरू में 5 था, अब साइज हो जाएगा 4। 4 क्यों हो जाएगा, क्योंकि एक एलिमेंट हम हटा चुके हैं। तो आपके जो नए एलिमेंट्स होंगे 11, 22, 5 और 83। फिर j माइनस माइनस, j की वैल्यू जो 2 थी, अब j की वैल्यू यहाँ ऊपर जाएंगे, बाहर वाले लूप में आएंगे, बाहर वाले लूप में जा करके ये ऊपर j की वैल्यू प्लस प्लस हो जाती है, तो हमें आगे नहीं बढ़ाना है j को, j को वहीं से चेक करना है ना, क्या पता कोई और भी डुप्लीकेट एलिमेंट हो, इसीलिए j की वैल्यू माइनस माइनस की जाती है। तो आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। मैं इसको एक बार जल्दी से रन करके और दिखा देता हूँ। इस प्रोग्राम को मैंने लिख रखा है पहले से। तो ये है आपका प्रोग्राम, प्रोग्राम का नाम रखा है remove duplicate डॉट सी।
तो हमने सबसे पहले क्या कराया है, कुछ वेरिएबल्स लिए हैं। यहाँ देखिए int array hundred i j k और साइज। तो सबसे पहले हमने साइज को इनपुट करवाया है, उसके बाद हमने एलिमेंट्स को इनपुट करवाया है। तो ये तो हो गया आपका इनपुट पार्ट। अब ये है आपका एक्चुअल लॉजिक। ये वही कोड है, मैंने यहाँ से कॉपी करके उसको वहाँ पेस्ट किया था आप लोगों को ड्राई रन करके दिखाने के लिए। For i is equal to zero, i less than size, i plus plus, इसके अंदर for j is equal to i plus one, j less than size, j plus plus, if array i double equal to array j। अब डबल इक्वल टू लगाते हैं कंपैरिजन के लिए, ठीक है। फिर इफ के अंदर यहाँ देखिए, इफ के जो ब्रैकेट्स हैं, येलो ब्रैकेट, इस इफ के अंदर एक और लूप है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो k is equal to j, k less than size, k plus plus, ये वाला स्टेटमेंट काम करेगा। This is what, this is left shift, ठीक है। डिलीशन के लिए लेफ्ट शिफ्ट किया जाता है, तो इसको लेफ्ट शिफ्ट बोलते हैं। Array k is equal to array k plus one, उसके बाद size minus minus, j minus minus, फिर करली ब्रेसेस बंद किए और हमने फाइनल एरे को डिस्प्ले कराया। तो आप स्क्रीन पर अब आउटपुट देख सकते हैं। मैं इसको सेव कर देता हूं और फटाफट से रन कराते हैं। तो यहाँ देखिए आपका प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन शुरू हो गया है। हम कुछ एलिमेंट्स ले लेते हैं। सपोज हमने सात एलिमेंट लिए, तो let us enter seven elements, eleven, फिर ट्वेंटी टू, फिर इलेवन, फिर फिफ्टी फाइव दे दिया, फिर फोर्टी फोर दे दिया, फिर से फिफ्टी फाइव दे दिया, ट्वेंटी टू। तो फाइनल एरे देखिए आपकी स्क्रीन पर इलेवन, ट्वेंटी टू, फिफ्टी फाइव और फोर्टी फोर। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा, सारे डुप्लीकेट एलिमेंट्स रिमूव हो चुके हैं। इस प्रोग्राम का कोड अगर आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको source code मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।